Delight IAS में मैं कीवी सिंह आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज इस वीडियो में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। हम अपने NCERT summary कोर्स में क्लास ट्वेल्थ के पॉलिटिकल साइंस के chapter_4 के बारे में पढ़ेंगे। इसमें यह चैप्टर है सत्ता के नए केंद्र। इसमें हम क्या पढ़ेंगे? इसमें हम जो नए संगठन का उदय हुआ था, यूरोपीय संघ, आसियान, सार्क, ब्रिक्स, इनके बारे में पढ़ेंगे। और जो नए राज्यों का उदय हुआ था जैसे कि रशिया, चीन, इजराइल, दक्षिण कोरिया और भारत, इन सब देशों के बारे में, इन सब देशों ने नई प्रकार की जो अर्थव्यवस्था उत्पन्न हुई थी और जो राजनीतिक शक्ति का के बारे में हम इसमें पढ़ेंगे। देखिए, जब 1990 के दशक में हमने यह देखा कि किस तरीके से दो ध्रुवीय व्यवस्था टूटी थी और यूएसएसआर का विघटन हुआ था और नए नए देश बने थे, ठीक है। और इससे यह स्पष्ट हो हो गया था कि कुछ टाइम तक राजनीतिक और आर्थिक सत्ता पर सिर्फ अमेरिका का प्रभुत्व रहेगा। जैसा कि हमने पिछले चैप्टर्स में ये पढ़ा है कि अमेरिका ने किस तरीके से विश्व पे अपना प्रभुत्व स्थापित कर रखा था, चाहे वह आर्थिक स्तर पे हो, चाहे राजनीतिक स्तर पे हो, चाहे सैन्य स्तर पे हो, या इसके साथ साथ हम यूएन में भी देखते हैं कि सिर्फ और सिर्फ अमेरिका का ही बोलबाला देखते हैं। बाद में हम ये देखेंगे कि यूरोप में यूरोपीय संघ और एशिया में दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों के संगठन का उदय हुआ, ठीक है। और यह बहुत दमदार शक्ति के रूप में उभरे थे। इन्होंने अपने इलाकों में चलने वाली ऐतिहासिक कमजोरियों और क्षेत्रीय स्तर पे इनका समाधान ढूंढ दिया, ठीक है। और इसके साथ साथ इन्होंने कई ऐसी प्रकार की व्यवस्था भी बनाई थी, कई ऐसी प्रकार की चीज़ें करी, कई ऐसी प्रकार की अर्थव्यवस्थाओं का समूह बनाया जिससे इनको कई प्रकार की हेल्प मिली थी। देखिए, इस चैप्टर में हम जिन चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे, जिन संगठनों के बारे में पढ़ेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इनसे हम ये देखेंगे कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट बहुत सवाल देखने को हमें मिलते हैं, ठीक है। जैसे कि हम इसमें यूरोपियन संघ के बारे में पढ़ेंगे, आसियान, सार्क या ब्रिक्स। देखिए, ये आईआर के लिए के लेवल पे बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको बहुत सारे सवाल इससे जुड़-, जुड़ते हुए मिलेंगे। भारत के इन सब चीज़ों के साथ किस प्रकार के संबंध रहे हैं, भारत के देश के साथ किस प्रकार के संबंध रहे हैं और इन संगठनों में भारत की क्या स्थिति रही है, भारत की क्या भूमिका रही है, हम इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे आज के प्रश्न को। आज का प्रश्न है कि किस वर्ष तक यूरोपीय देशों ने अपनी अर्थव्यवस्थाओं की बर्बादी तो झेली, साथ ही उन्होंने मा-, अपनी मान्यताओं और व्यवस्थाओं को ध्वस्त होते भी देख लिया था जिन पर यूरोप खड़ा था। सन 1941, 1935, 1945 या 1930। इसका उत्तर मैं आपको वीडियो खत्म होने पर बताऊंगी। हम बढ़ते हैं अपने चैप्टर की तरफ। हम देखेंगे सत्ता के केंद्र से सत्ता के किस प्रकार के वैकल्पिक केंद्र का उदय हुआ था। सबसे पहले जानते हैं कि सत्ता के नए केंद्र या वैकल्पिक केंद्र का क्या अर्थ होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि सोवियत संघ के विभाजन के बाद विश्व में अमेरिका का वर्चस्व कायम हो गया था। कुछ देशों के संगठन का उदय सत्ता के नए केंद्र के रूप में हुआ। इन्होंने अमेरिका के प्रभुत्व को सीमित किया और राजनीतिक और आर्थिक रूप से शक्तिशाली हुए। इसके साथ साथ हम देखेंगे कि कई क्षेत्रीय संगठनों का भी उदय हुआ था और इन्हों यह क्या थे? क्षेत्रीय संगठन प्रभुत्व संपन्न देशों की स्वैच्छिक समुदायों की एक संधि थी जो निश्चित क्षेत्र के भीतर होती थी और उसमें वे देश देश शामिल होते थे जिनका सम्मिलित हित हो। ठीक है, कई संगठनों का उदय हुआ जैसे कि यूरोपियन संघ, आसियान, ब्रिक्स, शार्क, दक्षेस, ऐसे कई संगठनों का उदय हुआ। इसके साथ साथ हम कई देशों के उदय के बारे में देखेंगे जैसे रशिया, चीन, जापान, भारत, इजराइल, दक्षिण कोरिया, ऐसे देशों का भी संगठन के रूप में उदय हुआ था। अब हम देखते हैं कि इन क्षेत्रीय संगठनों के उद्देश्य क्या थे। इनके उद्देश्य थे सदस्य देशों में एकता की भावना को मजबूत करना, क्षेत्रीय सहयोग को बढ़ावा देना, सदस्यों के बीच में आपसी व्यापार को बढ़ावा देना और साथ साथ क्षेत्र में शांति और सौहार्द को बढ़ावा देना। इसके साथ यह यह भी चाहते थे कि जो विवाद है वह इनके आपसी बातचीत द्वारा सिमट जाएं। ठीक है, हम जानते हैं अब मार्शल योजना के बारे में। मार्शल योजना क्या है? द्वितीय विश्व युद्ध के बाद यूरोप का बहुत नुकसान हुआ था। अमेरिका ने उस समय यूरोप की आर्थिक व्यवस्था को पुनर्गठन करने के लिए ज़बरदस्त मदद की थी। इसी को हमने मार्शल योजना के नाम से जाना जाता है। इसके तहत 1948 में यूरोपीय आर्थिक सहयोग संगठन की स्थापना हुई। इसके माध्यम से पश्चिमी यूरोप के देशों की आर्थिक मदद की गई थी। उसके बाद यह एक ऐसा मंच बन गया था जिसके माध्यम से पश्चिम यूरोप के देशों ने व्यापार और आर्थिक मामलों में एक दूसरे की मदद करना शुरू कर दिया था। अब हम जानते हैं यूरोपीय आर्थिक संगठन के बारे में। जैसा कि मैंने आपको बताया, इसकी मदद मार्शल योजना के तहत की गई थी और यह एक तरीके का पहला ऐसा संगठन था। 1957 में छह देश फ्रांस, पश्चिम जर्मनी, इटली, बेल्जियम, नीदरलैंड ने रोम संधि के माध्यम से यूरोपीय आर्थिक समुदायों और यूरोपीय परमाणु ऊर्जा समुदाय का गठन किया। फिर हम देखते हैं कि जून 1979 में यूरोपीय पार्लियामेंट के गठन के बाद यूरोपीय आर्थिक समुदायों ने राजनीतिक स्वरूप लेना शुरू कर दिया था। इनके उद्देश्य क्या थे? यूरोपीय आर्थिक समुदाय का उद्देश्य क्या था? इनका यह उद्देश्य था कि वह सभी विवादों को समाप्त करें जिससे यूरोप विभाजित हो रखा। देखिए, यूरोप बहुत बड़ा है, ठीक है, अगर वह एक कॉन्टिनेंट के रूप में देखेंगे तो अगर वो आपस में लड़ते रहेंगे तो उनके साथ चीज़ें काफ़ी मुश्किल हो गई थी। और इसके साथ साथ जो यूरोप की प्रतिष्ठा थी, जिस तरीके का उनका सम्मान था, जो हमने देखा कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद बहुत नीचे आ गया था, उन्होंने उसको वापस से करने के लिए यह अनुकूल भूमिका निभा रहा था। फिर हम जानते हैं कि यूरोपीय संघ क्या है। यूरोपीय संघ का गठन फरवरी 1992 में मॉस्ट्रिख्ट संधि के दौरान हुआ था। यूरोपीय संघ यूरोपीय देशों का एक क्षेत्रीय संगठन है, ठीक है। यूरोपीय संघ का अपना झंडा है, अपना गान है और अपना स्थापना दिवस है, ठीक है। इनकी अपनी मुद्रा है जिसे यूरो कहते हैं। यूरोपीय संघ में निरंतर नए सदस्यों का समावेश भी होता है और यहाँ से लोग निकलते भी। जैसे कि अभी हमने देखा था कि ब्रिटेन ने यूरोपीय संघ से एग्जिट कर लिया है, मतलब वे बाहर निकल गए हैं।
इससे हमें यह पता चलता है कि यूरोपीय संघ बहुत प्रभावशाली है, इनके पास अपने परमाणु हथियार भी हैं और इसके साथ साथ यहाँ पे दुनिया की बहुत बड़ी सेना भी है, ठीक है। और इन्होंने ना 2003 के टाइम पे ये ट्राई किया था कि वह एक नया अपना संविधान भी बना सकें, लेकिन वह असफल रहे थे। अब हम जानते हैं कि यूरोपीय सदन के संगठन का उद्देश्य क्या है। इनका यह उद्देश्य है कि एक समान विदेश और सुरक्षा नीति बने, आंतरिक मामलों और न्याय से जुड़े मामले में सहयोग मिले, एक समान मुद्रा का चलन हो और वीज़ा मुक्त आवागमन हो। यूरोपीय संघ की विशेषताएं क्या हैं? यूरोपीय संघ में आर्थिक सहयोग वाली संस्था से बदलकर राजनीतिक संस्था का रूप ले लिया है। यह एक विशाल राष्ट्र राज की तरीके कार्य करती है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इनका अपना झंडा भी है, इनका अपना गाना भी है और इनका अपना स्थापना दिवस भी है। और ये अन्य देशों के संबंध में काफ़ी हद तक साझी विदेश और सुरक्षा नीति बनाते हैं, ठीक है। इनका जो एक झंडा, जैसे कि आप सामने देख सकते हैं, ये बारह गोल्ड के स्टार के रूप में है, ठीक है। ये यहाँ के लोगों की पूर्णता, समग्रता, एकता और मेल मिलाप का प्रतीक है। अब हम ये जानते हैं कि यूरोपीय संघ इतना ताकतवर क्या है, मतलब ताकतवर क्यों है, इसकी क्या ऐसी विशेषताएं हैं जिसलिए वह इतना ताकतवर है। 2005 में यह दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था थी और उस समय इसका जो जीडीपी था वह अमेरिका से भी ज़्यादा था। इसकी मुद्रा उस समय यूरो के लिए, यूरो अमेरिकी डॉलर के लिए प्रभुत्व के लिए खतरा बन गई थी और विश्व व्यापार में इसकी जो भागीदारी है वह अमेरिका से तीन गुना ज़्यादा है। इसकी आर्थिक शक्ति का प्रभाव यूरोप, एशिया और अफ्रीका देशों पर भी है। ये विश्व व्यापार संगठन के अंदर एक महत्वपूर्ण समूह के रूप में कार्य करता है और इसके साथ साथ हम देखेंगे कि यूरोपीय संगठन का जो एक देश है फ्रांस, वह सुरक्षा परिषद का भी स्थायी सदस्य है। इसके चलते हम ये देखेंगे कि यूरोपीय संघ अमेरिका सहित सभी राष्ट्रों की नीतियों को भी प्रभावित करता है और फ्रांस एक परमाणु शक्ति संपन्न राज्य भी है। अंतर्राष्ट्रीय संगठन के तौर पर यूरोपीय संघ आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक मामलों में दखल देने में सक्षम है। अब हम जानते हैं कि यूरोपीय संघ की कुछ कमजोरियां, वह क्या हैं कि इसके देश को, देशों की अपनी विदेश नीति और रक्षा नीति भी है जो कई बार यूरोपीय संगठन के खिलाफ हो जाती है, ठीक है। और यूरोप के कुछ हिस्सों में हम ये देखेंगे कि यूरो मुद्रा को लेके लागू करने को लेके काफ़ी नाराज़गी भी देखने को मिलती है। डेनमार्क और स्वीडन में मॉस्ट्रिच संधि और साझी यूरोपीय मुद्रा यूरो को मानने का विरोध भी किया गया था। यूरोपीय संगठन के कई देश अमेरिकी गठबंधन में भी हैं, मतलब अमेरिका से उनका सहयोग रहा है, ठीक है। और फिर जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि ब्रिटेन यूरोपीय संघ से अलग हो चुका है। एक आर्थिक समुदाय के रूप में यूरोपीय संघ ने एक राजनीतिक संगठन का रूप ले लिया है। ऐसा क्यों हुआ है? क्योंकि इन्होंने ना आपस में एक मुद्रा, समान विदेश नीति, सुरक्षा नीति और इस वजह से हम यह देखेंगे कि इनका आपसी सहयोग बहुत ज़्यादा है, जिसलिए इन्होंने एक राजनीतिक संगठन का रूप ले लिया है।
और इसके साथ साथ हम यह देखेंगे कि यूरोपीय संघ एक अधिराष्ट्रीय संघ के रूप में कैसे उभरा है। ये देखिए, ये सबसे पुराना संगठन है जो स्थायित्व और प्रभावकारी बनाता है, ठीक है। यहाँ पर जो सहयोग की नीति है जो बहुत ही मददगार रही है इस, इनके लिए। और ब्रिटेन और फ्रांस संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं, जिसकी वजह से हम ये देखेंगे कि इन्होंने अपनी जो यूएन में इनकी जो मेंबरशिप है या जो पावर है वह बहुत अच्छी है, जिसलिए ये बहुत मजबूती के साथ खड़े हुए हैं। अब हम जानते हैं आसियान के बारे में। आसियान का अर्थ है दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संगठन, इसका अर्थ association of South East Asian nation. यह इसकी स्थापना 1967 में पांच देशों ने बैंकॉक घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर करके स्थापना की स्थापना की थी। इसके संस्थापक देश कौन से थे? इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड। बाद के वर्षों में इसमें ब्रुनेई, वियतनाम, लाओस, म्यांमार और कंबोडिया भी शामिल हो गया है और अब इनकी संख्या 10 के लगभग हो चुकी है। आप इनके सामने ये जो आप ये जो झंडा देख रहे हैं, यह आसियान का झंडा है जो यहाँ की एकता का प्रतीक है। आसियान का मुख्य उद्देश्य क्या है? <clears throat> आसियान का मुख्य उद्देश्य यह है कि सदस्य देशों के आर्थिक विकास को तेज करना, इसके साथ साथ कानून इसका सामाजिक और सांस्कृतिक विकास को भी हासिल करना, कानून के शासन और संयुक्त राष्ट्र संघ के नियमों को पालन करके क्षेत्रीय शांति और स्थायित्व को भी बढ़ावा देना। फिर हम जानते हैं आसियान शैली के बारे में। अनौपचारिक, टकराव रहित, सहयोगात्मक मेल मिलाप का एक नया उदाहरण पेश किया है इन्होंने, इसे ही हम आसियान शैली भी कहते हैं। इनके जो प्रमुख स्तंभ है वह है आसियान सुरक्षा समुदाय, जिसमें क्षेत्रीय विवादों को सैनिक टकराव तक ना ले जाने की सहमति पर आधारित है। दूसरा है आसियान आर्थिक समुदाय, इसका उद्देश्य है कि आसियान देशों का साझा बाजार होगा और उत्पादन आधार तैयार रहेगा। इसके क्षेत्र के सामाजिक और आर्थिक विकास में यह मददगार साबित करे रहेगा। इसके अलावा आसियान सामाजिक और सांस्कृतिक समुदाय का उद्देश्य है कि आसियान देशों के बीच में टकराव की जगह बातचीत और सहयोग को बढ़ावा दिया जाएगा। ठीक है, आसियान तेजी से बढ़ता हुआ एक महत्वपूर्ण क्षेत्रीय संगठन है। ठीक है, और हम जब देखेंगे कि आसियान में अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की में आसियान को एक बहुमुखी भूमिका की प्रमुखता दी गई है। आसियान द्वारा अभी टकराव की जगह बातचीत की को बढ़ावा देने की नीति से बात निकाली जाती है। ठीक है, और इसके साथ साथ आसियान ने अपनी असली ताकत अपने सदस्य देशों, अपने भागीदारी सदस्य और बाकी गैर सरकारी संगठनों के बीच में निरंतर संवाद और परामर्श करने की नीति में अपनाया है। ठीक है, हम ये देखेंगे कि आसियान की उपयोगिता क्या है या इसकी प्रासंगिकता क्या है। आसियान की मजबूत आर्थिक शक्ति खास तौर से भारत और चीन जैसे विकसित होने वाले देशों के साथ व्यापार और निवेश के मामले को प्रदर्शित करती है। आसियान ने निवेश, श्रम, सेवाओं के मामले में मुक्त व्यापार क्षेत्र बनाने पर ध्यान दिया है। अमेरिका तथा चीन में भी मुक्त व्यापार क्षेत्र बनने में रुचि जताई है।
आसियान की असली ताकत अपने सदस्य देशों, सहभागी सदस्यों और बाकी गैर क्षेत्रीय संगठनों के बीच में निरंतर संवाद और परामर्श करने की तिथि से नीति में है। यह एशिया का एकमात्र ऐसा संगठन है जो एशियाई देशों, विश्व शक्तियों को राजनीतिक और सुरक्षा मामलों पर चर्चा के लिए मंच उपलब्ध कराता है। अब हम जानते हैं भारत की पूरब की ओर देखो नीति या आसियान और भारत के बारे में जो है उसके बारे में हम जानते हैं। देखिए 1991 के बाद भारत ने पूरब की ओर देखो नीति अपनाई है। भारत ने आसियान के दो सदस्य देशों सिंगापुर और थाईलैंड के साथ मुक्त व्यापार समझौता अपनाया है। 2009 में भारत ने आसियान के साथ मुक्त व्यापार समझौता किया। यह 1 जनवरी 2010 से लागू हो चुका है। ठीक है, और इसके साथ साथ हाल ही के जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने आसियान की कई जगह पे यात्रा करी है और वहाँ पर समझौते किए हैं। 2018 और 19 में भी हम ये देखेंगे कि प्रधानमंत्री मोदी ने बैंकॉक में आयोजित आसियान शिखर सम्मेलन में सम्मेलन में भाग भी लिया था और कई बार, और जो सत्रहवां हुआ था वो जो वर्चुअल आयोजित किया गया था उसमें भी उन्होंने भाग लिया है। ठीक है, भारत में पूरब की ओर जो देखी नीति है वह पूर्वी देशों के साथ चीन, जापान और दक्षिण कोरिया से अपने आर्थिक संबंधों में लगातार बढ़ोतरी चाहती है। अब हम जानते हैं ब्रिक्स के बारे में। ब्रिक्स पांच देशों का समूह है जो विश्व की अग्रणी उभरती अर्थव्यवस्था के लिए प्रयोग किया जाता है। ब्रिक्स की स्थापना 2006 में रशिया के द्वारा की गई थी। वर्ष 2009 में अपनी प्रथम बैठक में दक्षिण अफ्रीका के समावेश के नाम बाद इसका नाम ब्रिक से ब्रिक से ब्रिक्स हो गया। मतलब पहले इसका नाम ब्रिक था, बाद में इसमें साउथ अफ्रीका ऐड हुआ है। जैसे आप जान सकते हैं इसका क्या मतलब है, बी से ब्राज़ील, आर से रशिया, आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से साउथ अफ्रीका। ठीक है, ये ब्रिक्स बनाता है। इसकी स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या है? इसकी स्थापना का मुख्य उद्देश्य है प्रत्येक राष्ट्र की आंतरिक नीतियों और परस्पर समानता में हस्तक्षेप के अतिरिक्त इन देशों के मध्य सहयोग तथा पारस्परिक आर्थिक लाभ का वितरण देना। विश्व राजनीति में ब्रिक्स अंतर्राष्ट्रीय स्थिरता को बनाए रखने और विश्व वैश्विक आर्थिक विकास को सुनिश्चित करने और बहुध्रुवीय दुनिया के केंद्र को बनाने में एक महत्वपूर्ण योगदान दे सकता है। फिर हम ये देखेंगे कि ब्रिक्स का जो जो सम्मेलन हुआ है उसमें हमने ये कई बार ये देखा है कि यह इस सम्मेलन में कई बार ऐसी डिजिटल टेक्नोलॉजी के बारे में बात की गई है जिसके माध्यम से स्वास्थ्य सेवाओं को उपलब्ध कराना, वैश्विक और क्षेत्रीय सुरक्षा के मामलों में आम सहमति करना और पर्यावरण संबंधी भी कई चर्चा होती है। ठीक है, यह जो है ना ब्रिक्स, इसके साथ साथ कई बार टेररिज्म, आतंकवाद के खिलाफ भी कई कदम उठाए गए हैं ब्रिक्स में भी। अब हम जानते हैं शार्क के बारे में। शार्क का अर्थ है दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। इसकी स्थापना 1985 में काठमांडू में हुई थी और इसके सदस्य भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, मालदीव, अफगानिस्तान। अफगानिस्तान 2007 में शामिल हुआ है। ठीक है।
इसके उद्देश्य क्या है? दक्षिण एशियाई देशों की जनता में के विकास तथा जीवन स्तर में सुधार लाना, आत्मनिर्भरता का विकास, आर्थिक विकास को संभव करना, सामाजिक और सांस्कृतिक विकास करना, आपसी सहयोग, आपसी विवादों का निपटारा, आपसी विश्वास बढ़ से बढ़कर व्यापार को बढ़ावा देना, ठीक है। और जिस प्रकार के सार्क के सम्मेलन हुए हैं, उन्होंने हमेशा से वैश्वीकरण के दौरान सार्क सम्मेलनों में जलवायु परिवर्तन, आपदा प्रबंधन, आतंकवाद की समाप्ति पर जोर दिया गया है, ठीक है। और जितने भी ये सम्मेलन हुए हैं, इन्होंने कई बार आतंकवाद के विरोध में कई बार कदम उठाए हैं और कई बार उसका विरोध भी किया है। सार्क की उपलब्धियाँ क्या हैं? भारत और पाकिस्तान के बीच में तनावपूर्ण संबंध के बावजूद द्विपक्षीय स्तर पर समझ और सहयोग को बढ़ावा देने के लिए यह छोटे देशों के लिए अभी उपयोगी संगठन है। साफ्टा को बनाकर व्यापार की दिशा में महत्वपूर्ण कदम उठाया गया है और पर्यावरण, आर्थिक विकास और ऊर्जा के क्षेत्रों में इन्होंने सहयोग की बात करी है। अब हम जानते हैं बिम्स्टेक के बारे में। यह है बंगाल की खाड़ी बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग उपक्रम, ठीक है, मतलब Bay of Bengal initiative of multi sectoral technical and economic cooperation. इसमें कौन कौन से देश हैं? इसमें बांग्लादेश, भारत, बर्मा, श्रीलंका, थाईलैंड, भूटान और नेपाल है, ठीक है। भारत बिम्स्टेक पे काफ़ी ज़्यादा बल दे रहा है, ठीक है। इस बैठक में व्यापार, निवेश, ऊर्जा प्रौद्योगिकी, मत्स्य पालन, जलवायु परिवर्तन, संस्कृति और लोगों के बीच में लगातार संपर्क और अन्य क्षेत्रों पर चर्चा की गई है। यह एक समय एक बहुत, एक तरीके से आप देख सकते हैं कि एशिया का एक काफ़ी उभरता हुआ प्लेटफॉर्म है। अब हम जानते हैं साफ्टा के बारे में, ठीक है। South Asian free trade area, दक्षिणी एशियाई पूर्व मुक्त व्यापार मुक्त, इसकी स्थापना 2006 में हुई थी, ठीक है। जब हम ये देखेंगे जनवरी 2004 में में जब आयोजित सार्क का जब एक शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था, तब साफ्टा के समझौते पे हस्ताक्षर किए गए थे, जो कि 1 जनवरी 2006 से प्रभावी हुए थे। इस समझौतों के दो उद्देश्य थे, दक्षिण एशियाई क्षेत्र मुक्त व्यापार संबंधी बाधाओं को दूर करना और इसके साथ साथ व्यापार एवं प्रशुल्क प्रतिबंधों के, के सभी प्रकारों को समाप्त करते हुए अधिक उदार व्यवस्था को स्थापित करना। भारत के अपने पड़ोसी देशों के साथ, जिसमें पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश और श्रीलंका प्रमुख है, इनमें से यदि पाकिस्तान को छोड़ दिए जाए तो बाकी देशों के साथ भारत के किस प्रकार के संबंध हैं और सुन, अच्छे संबंध बने हुए हैं। यह अच्छी बात है, एक तरीके से देखने योग्य बात है। कई बार हम ऐसा देखते हैं कि कई जगह विवाद उत्पन्न हो जाते हैं, जैसे कई बार हमें अभी रिसेंटली अभी कई बार हमें नेपाल के साथ भी सीमा विवाद देखने को मिला है, लेकिन अगर हम ओवरऑल देखेंगे तो पाकिस्तान और चाइना चाइना के साथ भी एक देखा जाए तो सीमा विवाद को लेकर कई बार मुद्दे उठते हैं, वरना सारी सारे देशों के बीच में भारत के संबंध काफ़ी अच्छे हैं।
अब हम जानते हैं रशिया के बारे में, ठीक है। अभी तक हमने पढ़ा संगठनों के बारे में कि किस तरीके से नए संगठनों का उदय हुआ। अब हम ये जानते हैं कि किस तरीके से नए कुछ देशों का उदय हुआ और, और कई नए प्रकार की जो अर्थव्यवस्था और एक मजबूत देशों का उदय हुआ। उसमें हम पढ़ेंगे सबसे पहले रशिया के बारे में। देखिए, जब सोवियत संघ का विघटन हुआ तब सोवियत संघ का एक नया जो उत्तराधिकारी जो उसका कहा जाएगा उसे हम रशिया के रूप में ही स्वीकारा गया है, ठीक है। रशिया सोवियत संघ का एक वृहद भाग था। 1991 में यह सोवियत संघ का उत्तराधिकारी बना। वैश्विक पटल पर यह एक शक्तिशाली राज्य है। इसके पास खनिज प्राकृतिक संसाधनों और गैसों का अपार भंडार है। इसके पास शस्त्रों का एक विशाल भंडार है और इसके साथ साथ यह परमाणु संपत्ति राज्य भी है। और संयुक्त राष्ट्र का जो सुरक्षा परिषद है इसमें यह स्थायी सदस्य भी है, ठीक है। रूस की आर्थिक व्यवस्था क्या है? यह दुनिया की एक ग्यारहवीं सबसे बड़ी आर्थिक व्यवस्था है। इसकी अर्थव्यवस्था मूल रूप से प्राकृतिक संसाधनों के उत्पादन और निर्यात के लिए उन्मुख है। अपने उन्नत संसाधनों के कारण यह विश्व के एक मजबूत देश के रूप में स्थापित है, लेकिन आर्थिक विकास के मामले में यह अमेरिका से अभी काफ़ी पीछे है। फिर हम जानते हैं रूस की राजनीतिक व्यवस्था। 1993 में एक गणतांत्रिक सरकार के साथ ये लोकतांत्रिक, संघात्मक और कानून आधारित देश बनने की घोषणा करता है। यह यूएनओ का एक सदस्य है और इसके पास एक वीटो पावर भी है। इस समय यहाँ के जो प्रमुख जो नेता हैं वह पुतिन है। आप सभी को पता है यहाँ के राष्ट्रपति, और उन्होंने जो रशिया और यूक्रेन का वॉर हुआ है वह सबसे इंपॉर्टेंट। देखिए, रशिया इस समय काफ़ी इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ में चल रहा है, हमेशा से रहा है। और जो इस समय जो रशिया यूक्रेन के वॉर की वजह से रशिया की जो सैनिक जो पॉलिसी है या जो कह सकते जो मिलिट्री पॉलिसी, जो आर्थिक स्थिति है कि किस तरीके से वहाँ जो इकनॉमी है वो पूरी तरीके से गिर चुकी है, उसके बाद भी यह जो युद्ध है या जो ये जो वॉर है वह चलता ही चला जा रहा है, ठीक है। ये काफ़ी एक तरीके से अजीब तरीके से बात है कि उन्होंने अपने अपने देश के बारे में, जनता के बारे में नहीं सोच रहे हैं और यह वॉर चलता चला जा रहा है। भारत और रशिया के बीच में हमेशा से संबंध अच्छे रहे हैं, ऐसा मैंने आपको पहले पिछले चैप्टर में बताया है। और रशिया के हथियार के निर्यात में भारत का बहुत बड़ा हिस्सा रहा है और सेना के आधुनिकीकरण के इस दिशा में इसने हमेशा से अपनी प्रगति बना के रखी है। फिर हम जानते हैं चाइना के बारे में, ठीक है। चाइना माओ के नेतृत्व में चीन का किस प्रकार विकास हुआ था। 1949 की क्रांति के बाद चीन में साम्यवादी दल की स्थापना हुई। शुरू में यहाँ पे साम्यवादी अर्थव्यवस्था को अपनाया गया, लेकिन यहाँ पे कई समस्याओं का सामना भी करना पड़ा है। जब चीन ने समाजवादी मॉडल खड़ा करने के लिए विशाल औद्योगिक अर्थव्यवस्था का लक्ष्य रखा, तो इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए उन्होंने अपने सारे संसाधनों को उद्योग में लगा दिया।
फिर चीन ने अपने नागरिकों को रोजगार, स्वास्थ्य सुरक्षा और सामाजिक कल्याणों का लाभ देने के लिए कई मामलों में वह विकसित देशों से आगे निकल गया, लेकिन जो वहाँ की बढ़ती जनसंख्या है वह वहाँ पे काफ़ी बाधा उत्पन्न कर रही थी। फिर हमने देखा कि चीन ने कई सुधारों की पहल की, जैसे कि चीन ने 1972 में अमेरिका से संबंध बना के अपने राजनीतिक और आर्थिक एकांतवास को समाप्त किया। 1973 में वहाँ के तत्कालीन प्रधानमंत्री ने कृषि, उद्योग और सेवा और वैज्ञानिक विज्ञान के क्षेत्र में आधुनिकीकरण पे काफ़ी ज़्यादा प्रस्ताव लाए। फिर हम देखते हैं कि वहाँ पर 1978 में चीन में आर्थिक सुधार और खुले द्वार की नीति को अपनाया गया। 1982 में वहाँ पे खेती का निजीकरण किया गया और इसके साथ साथ 2001 में चीन विश्व व्यापार संगठन में भी शामिल हो गया और दूसरे देशों के लिए अपनी अर्थव्यवस्था को खोलने में चीन ने एक नया कदम बढ़ाया। ठीक है, इसके हम चीनी सुधारों के कुछ नकारात्मक पहलुओं के बारे में भी देखते हैं। जो यहाँ का आर्थिक विकास था उसका लाभ समाज के सभी सदस्यों को नहीं मिला था। पूंजीवाद तरीके से यहाँ पे अपनाए जाने के कारण यहाँ पे बेरोजगारी लगातार बढ़ गई थी और गाँव और शहर के तटीय व मुख्य भूमि पर रहने वाले लोगों के बीच में आय में काफ़ी ज़्यादा अंतर पड़ा था। और इसके साथ साथ हम यह देखेंगे कि चीन में प्रशासनिक और सामाजिक जीवन में लगातार भ्रष्टाचार बढ़ता चला गया था। हम देखते हैं चीन के साथ भारत के संबंध। देखिए, चीन के साथ भारत के संबंध दो दो एरिया में डिवाइडेड है, एक विवाद का क्षेत्र है, एक सहयोग का क्षेत्र है। ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं विवाद के क्षेत्र। विवाद तो अभी तक बना ही हुआ है। ठीक है, 1950 में चीन द्वारा तिब्बत को हड़पने और भारत चीन सीमा में बस्तियाँ बनाने के फैसले से दोनों देशों के बीच में संबंध बिगड़ गए थे। फिर उन्नीस सौ बासठ में जो चीन ने भारत पर आक्रमण किया, उस समय स्थिति काफ़ी ज़्यादा बिगड़ गई। फिर लगातार चीन द्वारा पाकिस्तान को मदद देना, चीन भारत के परमाणु परीक्षणों का लगातार विरोध करता आया है। बांग्लादेश और म्यांमार के माध्यम से चीन भारत के जो सैनिक संबंधों को लगातार खराब करता है और उनके जो मामलों में हस्तक्षेप देता है, और ये काम उसने अब नेपाल में भी शुरू किया है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने जब आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद पर प्रतिबंध लगाने का प्रस्ताव किया तो चीन ने वीटो पावर का प्रयोग करके यह प्रस्ताव होने से रोक दिया। ठीक है, और कई बार हम ऐसा देखने को मिलता है कि चीन ने कई बार ऐसे वीटो पावर लगा के, जैसे भारत को जब स्थायी सुरक्षा सुरक्षा परिषद में जब स्थायी सदस्य मानने की बात होती है, उसके बाद भी हम यह देखते हैं कि वहाँ पर भी चीन कई बार वीटो पावर लगा देता है। ठीक है, इसके साथ साथ हम ये देखेंगे कि अभी का जो सबसे रिसेंट है डोकलाम में हमने देखा कि कई बार 2017 में में कई विवाद हुए थे। इसके साथ अभी की स्थिति भी देखते हैं तो अभी भी हम ऐसे चीन और भारत के बीच में जो सीमा विवाद है वह लगातार बनता ही चला गया है। ठीक है, और अभी भी वह माना नहीं है। अरुणाचल प्रदेश के कई हिस्सों में, तिब्बत के कई हिस्सों में वह अभी भी अपना अधिकार मानता है और उसे वह अपने हिस्से में करने का प्रयास करता है। चीन के साथ भारत के संबंध सहयोग के क्षेत्र में कैसे थे? 1970 के दशक में चीनी नेतृत्व बदलने से वहाँ वैचारिक मुद्दों की जगह व्यवहारिक मुद्दे प्रमुख हो गए थे। 1988 में प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने चीन की यात्रा की, जिसके बाद सीमा विवाद पर स्थिति बनाए रखने की पहल की गई। दोनों देशों ने सांस्कृतिक आदान प्रदान, विज्ञान और तकनीकी के क्षेत्र में परस्पर सहयोग और व्यापार के लिए सीमा पर चार पोस्ट खोलने के समझौते किए। 1999 में हम ये देखेंगे कि दक्षिण द्विपक्षीय व्यापार 30 प्रतिशत सालाना की दर से लगातार बढ़ा है और विदेशों में ऊर्जा सौदा हासिल करने के मामलों में दोनों देशों के बीच में मामला हल निकालने में यह राजी भी हुए हैं। वैश्विक धरातल पर हम देखते हैं कि भारत और चीन ने व्यापारिक संगठन जैसे अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संगठनों के संबंध में एक जैसी नीति भी अपनाई है और कई कई सम, कई संगठनों में भारत और चीन साथ में है। ठीक है, अब हम जानते हैं भारत के बारे में। इक्कीसवीं सदी में भारत को एक उदयमान वैश्विक शक्ति के रूप में देखा जा रहा है। यह एक बहुआयामी दृष्टिकोण से विश्व भारत की शक्ति और उदय का अनुभव कर रहा है। भारत की आर्थिक और सामाजिक और सांस्कृतिक स्थिति इस समय बहुत सुदृढ़ बनी हुई है। भारत की जो अर्थव्यवस्था है उसके स्तर पर हम देखेंगे तो भारत इस समय पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में उभरा है, ठीक है। और यह जो है ये शक्ति के एक नए केंद्र के रूप में और भारत को एक विशिष्ट और, और महत्व भी प्रदान करती है। भारत की सैन्य शक्ति परमाणु तकनीकी के माध्यम में आत्मनिर्भर बनाती है इसे। और विज्ञान और प्रौद्योगिकी में हम ये देख रहे हैं कि मेक इन इंडिया द्वारा भारतीय अर्थव्यवस्था को आत्मनिर्भर बनाने का प्रयास किया जा रहा है। यह और इसके साथ साथ यह जो ये सब जो चीज़ें हैं वह विश्व में भारत की शक्ति को एक महत्वपूर्ण केंद्र बना रहे हैं। फिर हम जानते हैं इजराइल के बारे में। इजराइल विश्व मानचित्र में एक बिंदु के समकक्ष है, ठीक है, लेकिन अर्थव्यवस्था के अतिरिक्त यहाँ पे विज्ञान, प्रौद्योगिकी, रक्षा, गुप्तचर मामलों में यह एक शक्तिशाली राष्ट्र के रूप में उदित हुआ है। पश्चिम एशियाई देश में ज्वलंत राजनीति के मध्य स्थित इजराइल अपनी सदस्य क्षमता, रक्षा कौशल, तकनीकी नवाचार, औद्योगिकीकरण और कृषि विकास के कारण वैश्विक राजनीति के क्षेत्र में एक नई ऊंचाइयों पर पहुँच गया है। प्रतिकूलता के क्षेत्र में हम ये देखते हैं कि निरंतरता के मार्ग में यह यहाँ पे यहूदी और के बीच में काफ़ी विवाद देखने को मिला है, जिसकी वजह से यहाँ के जो कई बार हमें गृह युद्ध की स्थिति या यहाँ की जो माहौल है वह खराब देखने को मिला है। अब हम जानते हैं जापान के बारे में। जापान के पास प्राकृतिक, जापान एक ऐसा देश है जिसके पास प्राकृतिक संसाधन तो कम है, लगातार वह ज़्यादातर वह कच्चे माल का आयात करता है। इसके बावजूद दू, दूसरे विश्व युद्ध के बाद जापान ने बड़ी तेज़ी से प्रगति की है। जापान ने 1964 में आर्थिक सहयोग विकास संगठन OECD का सदस्य बन गया था। 2017 में जापान की अर्थव्यवस्था विश्व की सबसे तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था थी। ठीक है, एशिया में यह एक अकेला ऐसा देश है जो जी सेवन में शामिल है। ठीक है, और परमाणु बम के लिहाज के जो जो उनका जो दशा हुई थी, जो खराब हुई थी, वह झेलने वाला एकमात्र देश जापान है। जापान संयुक्त राष्ट्र संघ के बजट का 10 प्रतिशत योगदान देता है। और इसके बाद यह अंशदान के लिहाज से देखा जाए तो जापान वहाँ का दूसरा सबसे बड़ा देश है। 1951 में से जापान और अमेरिका के बीच में सुरक्षा गठबंधन देखने को मिलता है, ठीक है। अगर हम ये देखें कि जापान का जो सैन्य व्यय है वो वहाँ की जीडीपी का केवल एक प्रतिशत है, लेकिन वह तब भी वह विश्व में सातवां स्थान रखता है। इस तरीके से हम देख सकते हैं कि वहाँ की स्थिति किस प्रकार से है, ठीक है। जापान की स्थिति हमेशा वहाँ की राजनीतिक, वहाँ की आर्थिक स्थिति बहुत, वहाँ के जो लोग हैं वह काफ़ी कर्मठ है, जिसकी वजह से वहाँ की जो डेमोक्रेसी है और जो वहाँ की आर्थिक स्थिति है वह काफ़ी अच्छी बनी हुई है। अब हम जानते हैं दक्षिण कोरिया के बारे में। द कोरियाई प्रायद्वीप को द्वितीय विश्व युद्ध के अंत में दक्षिण कोरिया, रिपब्लिक ऑफ कोरिया और उत्तरी कोरिया के रूप में माना जाता है और इसको को विभाजित किया गया था। 1950-53 के दौरान दक्षिण कोरियाई युद्ध और शीतकाल की गतिशीलता ने दोनों पक्षों के बीच में प्रतिद्वंद्विता को तेज कर दिया था और 19 17 सितंबर 1991 में दोनों कोरिया संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य बने थे। इसी बीच दक्षिण कोरिया सत्ता के केंद्र के रूप में उभरा है। 1960 के, के दशक से 1980 के दशक के बीच में यहाँ पे आर्थिक शक्ति में लगातार विकास हुआ है, जिसे हम कह सकते हैं कि ये विकास बहुत ही तेज़ी से हुआ है। अपने विकास को कर संकेतित करते हुए दक्षिण कोरिया 1996 में OECD का सदस्य बन गया। 2017 में यहाँ की अर्थव्यवस्था ग्यारहवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है और सैन्य खर्च में इसका स्थान दसवां है। ठीक है, फिर हम यह देखेंगे कि यह मानव विकास रिपोर्ट और कई अनेक मानव विकास संसाधन में अपनी सफलता बना के रखा है और इनकी रैंक काफ़ी अच्छी आती है। अन्य कारकों को में हम देखेंगे कि यहाँ पर मजबूत पुनर्निर्वतन प्रणाली है, सार्वजनिक अवसंरचना विकास है और प्रभावी संस्थाएँ और शासन भी दिए गए हैं। बहुत कंपनियाँ हैं जैसे कि सैमसंग, एलजी, हुंडई, ये जो दक्षिण कोरिया कोरियाई ब्रांड है ये भारत में काफ़ी प्रसिद्ध है और हमेशा हम देखेंगे कि हर किसी के घर में इससे जुड़ा हुआ कोई ना कोई प्रोडक्ट तो हमें देखने को मिल ही जाता है, ठीक है। और भारत और दक्षिण कोरिया के बीच में जो समझौते हैं या उनके बीच में जो सम, बढ़ते हुए जो व्यापारिक और सांस्कृतिक संबंध है वह काफ़ी अच्छे हैं। इस हिसाब से हम वहाँ पे कई बार चीज़ें अच्छी देखने को मिलती हैं।
फिर आते हैं हम आज के प्रश्न की तरफ। आज के प्रश्न का उत्तर है 1945। 1945 में यूरोपीय देशों ने अपनी अर्थव्यवस्थाओं की बर्बादी भी देखी और उन मान्यताओं और व्यवस्थाओं को भी ध्वस्त होते हुए देखा जिस पर यूरोप खड़ा था। और उसके बाद जब द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हुआ उसके बाद यूरोप ने अपनी नई नया देश नई तरीके से उदय हुआ और नई प्रकार की नीतियाँ लाई। आज के वीडियो में बस इतना ही, ठीक है। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं और फ्री पीडीएफ के लिए हमारे Telegram Group को ज्वाइन करें। ये जो वीडियो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें जो कई टॉपिक ऐसे उठाए गए हैं, सारे संगठनों का विवरण दिया गया है जो हमें, जो आपके लिए आईआर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप जुड़े रहिए हमसे। Thank you so much.